इलो बकरे का मतन जट का मतन है और पानी से इसको अच्छे से साफ कर लेंगे किस दे किसं में से बया कि किस्टिक दच्थμεं מאज सिर्धर, शे support बंड बंचे किस्टिक का में अपस्ता धो ऑया थाय। इसको रख, इसमें राई का तेल जाल देंगे, गरम हो चुका है, तो हलका सान इसमें नमक डाल देंगे, कांडा डाल देंगे, मसाला डाला ही नहीं, अख्का मसाला है, कांडा देंगे, कांडा देंगे, कांडा देंगे, कांडा देंगे, इसको भी अच्छी तरह से भून लेंगे, कांडा मीर्फिल्ट, अधरब सब मने लाल हो गया है, अब इसमें मटन दाल देंगे, अच्छी एंगा एक्ताइब बागे अच्छी स memख़नाथ हुआ, नह टुआ, हुआ, हुआ, हुआ हुआ अजय इसको ढखके रख देंगे मतन में पानी देखो फूरा एक दम निकल सुटा है इसको दो मिनट तर और भूनेंगे दो मिनट के बार इसको चला लेंगे हल्दी पास्मिरी लाल मर्शी पौडर रण मसाला इसको मिनट करेंगे इसको मिनट करेंगे इसको मिनट करेंगे आज को मैंने सिलो कर देंगे और थोरा से दही इसमें डाल देंगे इसको भी मिक्स कर देंगे मिस्ट करने के बाद में बैस फास करेंगे इसको अच्छी तरह से मसाला भूजेंगे और हलका सा नमक डाल देंगे चुट में डाल आज करेंगे अच्छी जोगे रपकन जोगे करेंगे नमकर देंगे दो मिनट के बाद देखिए मसाला पूरी तरह से तेल जो है ठोड़ चुका है अब इसमें अपने हिकसाब के अनुसार डालेंगे पानी अब इसका ढपकन लगा देंगे और शिरिफ दो सीटी ही लगाएंगे इसको क्योंकि 70% मतन जो है गल चुका है सुर्ण से होग के बीदा से नहीं तो ही गया है मैंने होग थाटे नहीं तो सभी करन तरे शाच pið पय कर दो खिल पूरी तरह से गाय से देखो मने निकल चुका है अब इसको खोल के देखते हैं इसको देखते हैं गला है कि नहीं मतल पूरी तरह से घल चुका है यह देखिए इसमें जो है डाल दे रहे हैं यह देखिए धनिया डाल दे रहे हैं और इसको मिराज है बहुत कम समान में ही मतन बनके एकदम रेटी हो गया है घर के ही समान से पुरा यह देखिए क्दोड़ लेग हैं देखिए झाल को पुराङ्ट ऑल अज़ अज़ शड़